चार जुन को इंडी वालों की इरादों पर सबसे बड़ा प्रहार होगा ये प्रहार होगा देज में प्रस्टाचार पर ये प्रहार होगा तुष्टी करण की राजरीती पर ये प्रहार होगा टुकडे टुकडे गैंग पर ये प्रहार होगा समाज को लडाने वाली गंदी सोच पर ये प्रहार होगा सनातन को गाली देने वाली विकृत मांसित्ता पर ये प्रहार होगा अपरादी माफिया जंगल राज पर ये प्रहार होगा महिला विरोधी मानसिक्ता पर बाई और बहनों जो लोग चांदी का चम्मच लेकर पैदा होते हैं उन्हें पता नहीं होता महनत क्या होती है मैंने सुना है किहां कोई गोम गोम कर कह रहा है कि चार जुन के बाद मोदी को बेडरेश्ट होगा भाईयो बहनों मैं तो परमात्मा से पार्थना करता हूँ मैं तो यही कामना करता हूँ मोदी तो क्या देश के किसी भी नागरिक के जीवन में बेडरेश्ट की नौबत नहीं आनी चाहिए बेडरेश का हर नागरिक उर्जा से भरा हुआ हो उत्सो भरी जिंदगी जीता हो लेकिन जंगल राज के वारिट से और अपेक्षा भी क्या की जा सकती है और यह सब ऐसे ही है, आपने देखा होगा कॉंग्रेस वाले क्या कहते है मोदी तेरी कबर्खो देगी इनका एक क आउंटरपार्ट है उत्तरपदेश में उत्तरपदेश का साथाजादा क्या कहता है अब मोदी के आखरी दिन बनारत में है इसलिए उन्होंने बनारत में अंतिम ग्रू की वबस्ता की है साथियों इस चुनाओं में इन लोगों के पास मोदी को गाली देने के सिवाए कोई मुद्दा नहीं है कोई कह रहा है कि मोदी की कब रखो देंगे कोई कह रहा है मोदी को गाड़ देंगे कॉंग्रेस के साजादे मोदी की आँखों में आशू देखना चाहते है अरे इंडी वालो अपनी मन मानी थे आपकी चाहते अब देश नहीं चलता इंडी वालों की आँखों में भले ही मोदी खटकता हो लेकिन देश के लिए देश के दिल में मोदी है हर दिल में मोदी है और हर दिल एक ही बात कह रहा है वे रेकमार, वे रेकमार, वे रेकमार